कल जब भारत और Pakistan के बीच मुकाबला खेला गया तो हर कोई बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, लेकिन Pakistan की परफॉर्मेंस देख के सबकी एक्साइटमेंट खत्म हो गई। आपको बता दें कि Pakistan एक सौ इक्यानवे रनों पे ऑल आउट हो गई पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत के सामने। उसके बाद से जब भारत ने बल्लेबाजी शुरू करी तो 30 ओवर में ही जो चेज था वो बिल्कुल कर लिया। एक सौ बानवे रन बनाने थे भारत को, बड़ी ही आसानी से 30 ओवर तक खत्म होते होते आराम से ये चेज उन्होंने कर लिया। लेकिन अब आपको बता दें कि Pakistan जब से भारत से हारी है तब से Pakistan को लोग बहुत खरी खोटी सुना रहे हैं। इवन Pakistan के जो पूर्व दिग्गज हैं वो खुद खरी खोटी सुनाए जा रहे हैं Pakistan को। Pakistan के पूर्व क्रिकेटर Ramiz Raja हैं जो कि कमेंट्री करते हुए भी आपको नजर आ रहे हैं वर्ल्ड कप में। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बोला है कि pakistan की टीम जो है उन्हें अब थोड़ी संभल जाने की ज़रूरत है, आप भारत के खिलाफ इस तरह नहीं हार सकते हैं। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि Ramiz Raja ने अपने स्टेटमेंट में Pakistan की हार को लेकर क्या कुछ कहा है। ये Pakistan को दुख पहुंचाएगी क्योंकि वो भारत को टक्कर नहीं दे सके। Babar Azam Pakistan को चार पाँच सालों से लीड कर रहे हैं, इसलिए ऐसे मौक़ों पर आपको आगे आकर अच्छा खेलना होता है। अगर आप जीत नहीं सकते हैं तो कम से कम विरोधी टीम को टक्कर दीजिए, लेकिन pakistan cricket team ये भी नहीं कर सकी। मुझे लगता है कि Pakistan को ख़राब प्रदर्शन को लेकर कुछ करने की ज़रूरत है। आप भारत के सामने चोकर्स नहीं बन सकते हैं, ये टैग सही नहीं है। हालांकि भारत के लिए भी मैच आसान नहीं रहा क्योंकि उनके इमोशन जुड़े हुए थे। आसान तो दोनों टीमों के लिए ही नहीं था ये मैच, Pakistan के लिए भी मुश्किल था और भारत के लिए और भी ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि भारत के ऊपर जो क्राउड था उनका बहुत ज़्यादा दबाव था, भारतीय फैंस का दबाव था और अगर अपने ही देश में अपने ही फैंस के सामने वो हार जाते तो बड़ी मुश्किल हो जाती भारतीय टीम के लिए। लेकिन उन्होंने अपनी उम्मीदों को जिंदा रखा, फैंस की उम्मीदों पर खरे उतरे, बहुत ही शानदार पारी दिखाई। और babar azam की अगर हम बात करें तो babar azam ने कल 50 रन लगाए भारत के खिलाफ, लेकिन उन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया कि पहली बार उन्होंने भारत के खिलाफ ओडीआई वर्ल्ड कप में अर्धशतक लगाया, लेकिन अर्धशतक लगाते ही babar azam Siraj की बॉल पे चलते बने। उसके बाद से रिजवान भी नहीं टिक सके, वो भी आउट हो गए। और जब ये दो बल्लेबाज आउट हुए उसके बाद से Pakistan के धड़ाधड़ विकेट जो थे वो गिरने लगे हैं। Pakistan के फैंस बहुत ही ज़्यादा कोस रहे हैं pakistan cricket team को, babar azam को बहुत ज़्यादा गालियाँ दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा फटकार लगा रहे हैं कि भाई आप चार पाँच सालों से लीड कर रहे हैं pakistan team को और आप भारत के खिलाफ एक जीत भी दर्ज नहीं कर पा रहे, क्योंकि अब जो स्ट्रीक थी वो सेवन ज़ीरो की बजाय एट ज़ीरो हो गई और अभी भी Pakistan जहां की तहां है और भारत काफ़ी ज़्यादा उनसे आगे निकल चुकी है। आपको कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।